Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to logicpathshala. आज के इस video में हम कवर करेंगे 24 March के important current affairs के क्वेश्चंस। फ्रेंड, इस video का PDF आप लोगों को टेलीग्राम पे मिल जाएगा, जिसका कि लिंक आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। यहाँ पर देखिए हम सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करते हैं जो कि आपके एग्जाम में बिल्कुल आने के चांसेस होते हैं। तो इस video को कंप्लीट ज़रूर देखिएगा। video आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं एक मोटिवेशन कोट से। आज का देखिए हमारा मोटिवेशन कोट है, always end the day with a positive thought. No matter how hard things were, tomorrow's is a fresh opportunity to make it better. देखिए दिन का जो अंत है ना आपका, वो हमेशा पॉजिटिविटी के साथ रखें, मतलब पॉजिटिविटी के साथ उसे ख़त्म करें। दिन की जो भी आपकी पूरा दिन का जब आपका एंड होता है, आपका उस दिन कितनी भी चीज़ें, कितनी भी हार्ड चीज़ें क्यों ना हुई हों, ये सोचें कि कल इससे भी बेहतर बनने का एक आपको नया अवसर मिलता है, एक नई अपॉर्चुनिटी मिलती है, तो कल आप और भी बेहतर कर सकते हो। तो ये इस पॉजिटिविटी के साथ उस डे को ख़त्म करें, ना कि नेगेटिविटी के साथ बैठें कि अरे आज तो कुछ नहीं हुआ या फिर जो मुझे करना था वो मैं नहीं कर पाई या कर पाया। तो इस तरीके की नेगेटिविटी से बिल्कुल आप क्या रहें, दूर रहें। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज के क्लास को। पहला हमारा आज का क्वेश्चन है the third edition of joint training exercise, जिसका नाम है एक्स दस्तलिक, ये इंडिया और कौन से देश की आर्मी के बीच में हुई है। देखो एक्सरसाइज से फ्रेंड रिलेटेड क्वेश्चन ज़रूर बनेगा, डेफिनेटली इसको करके ज़रूर जाइएगा। तो ये जो एक्स दस्तलिक एक्सरसाइज हुई है ना, ये इंडिया और उज्बेकिस्तान की आर्मीज़ के बीच में हुई है। अब आपको दो चीज़ें यहाँ से और ध्यान रखनी है। फर्स्ट की इसका कौन सा एडिशन है, ये इसका तीसरा एडिशन है। कहाँ पे एक्सरसाइज हुई है, तो उज्बेकिस्तान में ही यांगेरिक एक जगह है, वहाँ पे इसको कंडक्ट कराया गया है। इसका जो लास्ट एडिशन हुआ था 2021 वाला, वो इसका सेकंड एडिशन था, जो कि रानीखेत उत्तराखंड में इसको कंडक्ट कराया गया था। इस जॉइंट एक्सरसाइज का मेन उद्देश्य है कि जो टेररिज्म ऑपरेशंस है ना, उनको काउंटर करना सेमी अर्बन जितने भी एरियाज़ होते हैं वहाँ पे। तो एक तरीके से टेररिज्म को रोकने का ही मेन उद्देश्य है इस एक्सरसाइज को कराने का। एक्सरसाइज की बात आती है तो देखिए कल आप लोगों को एक्सरसाइज बताई थी, इसका नाम है लेमितिये, जो कि नाइन्थ एडिशन हुआ है बिटवीन इंडियन आर्मी और जो सेशल्स की डिफेंस फोर्सेस है, इसके बीच में ये 22 तारीख को शुरू हुई एक्सरसाइज और 31 मार्च तक ये मिलिट्री एक्सरसाइज चलेगी। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे इसको सेशल्स की डिफेंस एकेडमी में ही कंडक्ट कराया जा रहा है। इसके अलावा देखिए तीसरा एडिशन एक्स धर्म गार्डियन एक्सरसाइज का किस किस के बीच में हुआ है, इंडिया और जापान के बीच में, और कहाँ पे हुई है, तो कर्नाटक के जो बेलागवी जगह है वहाँ पे इसको कंडक्ट कराया गया। तो बार बार हम देखिए रिवीजन भी करेंगे ताकि आप लोग इस चीज़ से जुड़े रहें कि पुराना जो भी current affairs है वो हम बिल्कुल भूले ना, हमें याद रहे सारी चीज़ें। चलिए फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, देखिए Agnibaaz division organised a joint exercise between which of the following and Maharashtra police at Lullanagar Pune. देखिए पुणे में एक जगह है लूना नगर, वहाँ पे किसके बीच और किस आ, मतलब कौन है और महाराष्ट्र की पुलिस है, किसके और महाराष्ट्र की पुलिस के बीच में एक जॉइंट एक्सरसाइज हुई है, तो सही आंसर हो जाएगा इंडियन आर्मी। तो ध्यान रखेंगे फ्रेंड, इंडियन आर्मी और महाराष्ट्र की जो पुलिस है उनके बीच में ये जो एक्सरसाइज है उसको कराया गया है। इसका उद्देश्य ये है कि पुणे में मान लीजिए कोई भी टेररिस्ट एक्शन होता है या कोई भी आतंकवादी कार्रवाई होती है, उसका मुकाबला आसानी से किया जा सके। इसके लिए जो सेना है और जो पुलिस है उनके द्वारा जो है ये अभ्यास किया गया है। ठीक है, तो याद रखिएगा कहाँ पे किया गया है, तो ये पुणे के लूला नगर में इसको कंडक्ट कराया गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, which space agency organised which space organisation has confirmed the presence of over 500 such planetary bodies around stars beyond the solar system. यानी कौन सा अंतरिक्ष संगठन है जिसने सोलर मंडल से परे तारों के आसपास लगभग 5000 से भी ज़्यादा जो ग्रह पिंड है उनकी प्रेजेंस की जो पुष्टि है वो करी है कि भाई इतने जो है वो प्लेनेटरी जो बॉडी है वो यहाँ पे हो सकती है, उसकी प्रेजेंस है, ऐसा उन्होंने कंफर्म कर दिया है। तो ये स्पेस एजेंसी कौन सी है, तो सही आंसर हो जाएगा नासा के द्वारा इसको जो है इसकी पुष्टि करी है। अभी देखिए 65 नई प्लैनेट की डिस्कवरी के साथ में नासा ने यहाँ पर 5000 ऐसे ग्रह पिंड की उपस्थिति की जो पुष्टि है वो की है सोलर सिस्टम में। ठीक है, नासा की बात आती है तो देखिए ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई 1958 इसकी स्टेब्लिशमेंट हुई है और इसका जो हेडक्वार्टर है वो वॉशिंगटन डीसी में नासा का हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, according to the world air quality report 2021 which of the following is the most polluted capital city in the world. सबसे ज़्यादा जो प्रदूषित राजधानी शहर है वो कौन सा है, तो सही आंसर हो जाएगा दिल्ली। भाई देखो दिल्ली जो है इंडिया की कैपिटल है जो कि पूरे वर्ल्ड में मोस्ट पॉल्यूटेड कैपिटल सिटी में आई है और ये जो रिपोर्ट है किसके द्वारा दी गई है, तो Swiss organisation I Q air इनके द्वारा इस रिपोर्ट को तैयार किया गया, जिसमें दुनिया के 100 सबसे पॉल्यूटेड सिटीज़ में से 63 तो कहाँ है, भारत में ही है। यानी भारत में सबसे ज़्यादा पॉल्यूटेड सिटीज़ का जो रिकॉर्ड है वो देखा गया है। इसके बाद देखिए एक और हमारे पास इंडेक्स है, इंडिया ने कौन से रैंक सिक्योर करी है global house price index Q Q four two thousand twenty four sorry two thousand twenty one. तो भारत की बात करते हैं फ्रेंड, भारत ने इसमें जो रैंक सिक्योर करी है 51 नंबर की रैंक भारत ने इसमें सिक्योर करी है। अच्छा, ये टेबल आपको थोड़ा सा डिफाइन करेगा। इसमें देखो पहले नंबर पे है टर्की, सेकंड पे न्यूजीलैंड है, थर्ड पे है चेक रिपब्लिक और भारत की रैंक आप देख सकते हैं 51 नंबर पे जो है वो इसमें भारत है। ये किसने जारी किया, तो इसका जो सोर्स है ना वो है नाइट फ्रैंक रिसर्च के द्वारा इस इंडेक्स को जारी किया गया है। तो आप लोगों को ये भी ध्यान रखना होता है कि कोई भी इंडेक्स है ना वो किसके द्वारा जारी करी गई है, ये भी आपसे पूछ सकते हैं। कुछ और रैंकिंग्स की बात करें तो देखिए इंटरनेश-, इंटरनेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स में भारत की जो रैंक है 43 है और इसमें टॉप कंट्री है यूएसए। वहीं बात करते हैं देखिए ninth US green building council में भारत की जो रैंक है वो तीसरे नंबर की है और इसमें टॉप कंट्री पे है China. Global entrepreneurship monitor report में भारत है चौथे नंबर पे, टॉप कंट्री पे है सऊदी अरेबिया। इंडिया ने Economist Intelligence Unit democracy index पे 43 रैंक हासिल करी, 46, और इसमें टॉप पोजीशन पे रहा है नॉर्वे। तो रैंकिंग से भी आपकी डेफिनेटली क्वेश्चन बनता है, तो इसके ऊपर भी आप लोग थोड़ा सा ध्यान ज़रूर दें। अगला क्वेश्चन है, with which of the following will ministry of civil aviation jointly organise Asia's largest event on civil aviation, जिसको नाम दिया है विंग्स इंडिया 2022। देखिए कौन सी ऑर्गेनाइजेशन के साथ में मिलकर सिविल एविएशन जो मिनिस्ट्री है उन्होंने इस लार्जेस्ट एशिया के सबसे बड़े इवेंट को ऑर्गेनाइज किया है। तो यहाँ पे जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन हो जाएगी वो है FICCI. Ministry of civil aviation किसके पास है, तो ये आपको याद होना चाहिए ज्योतिरादित्य सिंधिया के पास है मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन। ठीक है, अब देखो इसमें इसकी थीम रखी गई है India's at the rate seventy five new horizon for aviation industry. तो इस इवेंट को 25 मार्च को जो है इसको इनॉग्रेट किया जाएगा, यानी इसको कल जो है वो ज्योतिरादित्य सिंधिया के द्वारा इसको फॉर्मली इनॉग्रेट कर दिया जाएगा। फिक्की की बात करते हैं, 1927 में इसकी स्थापना हुई है और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है।
अगला क्वेश्चन है friend, Shahabuddin Ahmed the former president of which country has passed away at the age of 92। हाल ही में देखिए इनका निधन हुआ है, ये किस देश के फॉर्मर प्रेसिडेंट थे ये बताना है। तो फ्रेंड सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे Bangladesh is the correct answer. इनका जो निधन हुआ है वो बांग्लादेश की कैपिटल ढाका में इनका निधन हुआ है। शहाबुद्दीन अहमद जी की बात करते हैं तो ये 1996 से लेके 2001 तक बांग्लादेश के प्रेसिडेंट के रूप में इन्होंने काम किया। फरवरी देखिए 1991 में कंट्री में फ्री एंड क्रेडिबल यानी स्वतंत्र और विश्वसनीय चुनाव कराने के लिए भी यही जिम्मेदार थे। ठीक है, तो याद रखिएगा इनका नाम और इनकी कंट्री का नाम भी ध्यान रखेंगे, बांग्लादेश। अगला क्वेश्चन है friend, the former prime minister of which country, जिनका नाम क्या है, सोमिले बोबे मागा। अभी हाल ही में देखिए बीमारी के कारण इनका भी निधन हुआ है। तो बताना है कि कौन से देश के ये फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थे। आंसर यहाँ पर देखिए हो जाएगा माली। तो ये माली देश के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थे जिनका भी हाल ही में निधन हुआ है और 2017 से लेके 2019 तक ये यहाँ के प्राइम मिनिस्टर के रूप में इन्होंने काम किया। इसके अलावा ध्यान रखिएगा 2017 में इनको कीता का प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट किया गया था, लेकिन अप्रैल 2019 में वहाँ पे देखिए एक मैसेकर हुआ जिसमें 160 जो पीपल हैं वो मारे गए थे और उसी के बाद जो है वो इन्होंने रिज़ाइन यानी इस्तीफ़ा दे दिया था। तो इनके बारे में सिर्फ आपको ये ध्यान रखना है कि कौन से देश के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थे, तो आपका आंसर रहेगा माली। हाल फिलहाल देखिए और भी कुछ लोगों का निधन हुआ है, बात करते हैं तो फॉर्मर आंध्र प्रदेश गवर्नर कुमुदबेन जोशी जी का भी निधन हुआ। डब्ल्यू डब्ल्यू ई के legend Razor Ramon passed away. Former Zambian president जिनका नाम है रुपिया बांदा, इनका निधन हुआ है। और फॉर्मर पाकिस्तानी प्रेसिडेंट राफीक तरकार, इनका भी अभी हाल ही में निधन हुआ। Legendary Australian spinner Shane Warne passed away and former Australian cricketer Rod Marsh, इनका भी अभी हाल ही में निधन हुआ है। तो इस तरीके से जब आप बार बार चीज़ों को करेंगे तो डेफिनेटली वो आपको अच्छे से याद हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। The Chief Minister of which state announced that his government will launch an anti-corruption helpline number? कौन से राज्य के जो मुख्यमंत्री हैं उन्होंने घोषणा करी है कि उनकी सरकार करप्शन के अगेंस्ट में एक हेल्पलाइन नंबर शुरू करेगी। ये घोषणा करी गई है पंजाब सरकार के द्वारा। तो पंजाब में अभी देखिए नए चीफ मिनिस्टर अपॉइंट हुए हैं, इनका नाम आपको ज़रूर ध्यान होना चाहिए, भगवंत मान। तो इनके द्वारा ही ये जो अनाउंसमेंट है वो की गई है। अब देखो इसमें क्या होगा, उन्होंने ऐसा बोला है कि मान लीजिए आपसे कोई भी करप, कोई भी रिश्वत लेता हो, कोई भी ब्राइब माँगता हो, तो आप उसे मना ना करें, आप उसकी जगह उसे क्या करें, उसकी video बना लें या कोई ऑडियो ऐसी रिकॉर्ड कर लें और जो भी ये नंबर अभी दिया जाएगा उस नंबर पे आप उस ऑडियो या video को सेंड कर दें ताकि जो भी रिश्वतखोर है उनके अगेंस्ट जो है वो या कार्रवाई की जा सके या उसको रोका जा सके। तो इसके लिए ही एक हेल्पलाइन नंबर शुरू किया जाएगा और ऐसी अनाउंसमेंट करी है पंजाब के चीफ मिनिस्टर के द्वारा। इसके अलावा देखिए यहाँ पे गवर्नर है बनवारी लाल पुरोहित, लोकसभा सीट थर्टीन, राज्यसभा सीट है सेवन और यहाँ पे नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट है ट्वेंटी टू। यहाँ का स्टेट एनिमल है ब्लैक बक, स्टेट बर्ड है नॉर्थन गोशॉक। डैम में इंपॉर्टेंट देखिए रणजीत सागर डैम जो कि है रावी रिवर के ऊपर और रजिस्टर्ड जीआई टैग में है फुलकारी और बासमती, तो ये ध्यान रखेंगे। कुछ और हम लोग स्टेट न्यूज़ की बात करें जो भी हाल फिलहाल ही हुई हैं, देखिए जैसे नागालैंड। नागालैंड पहला जो है वो पहली असेंबली बनी है, पहली पेपरलेस असेंबली जिसने इम्प्लीमेंट किया है ई विधान एप्लीकेशन को। वहीं बात करें वेस्ट बंगाल की तो डोल उत्सव अभी जिसे हम डोल यात्रा भी कहते हैं अभी यहाँ सेलिब्रेट किया गया। कर्नाटक की गवर्नमेंट के द्वारा दिशांग एप्लीकेशन को डेवलप किया to ensure easy access to land records की जितने भी भूमि के रिकॉर्ड्स होते हैं उनको आसान मतलब रखना आसान हो सके, एक्सेस करना उसको ईजी हो सके। अगला है त्रिपुरा की सरकार के द्वारा मुख्यमंत्री चा श्रमिक कल्याण प्रकल्प स्कीम को शुरू किया गया। और हरियाणा के चीफ मिनिस्टर के द्वारा महिलाओं के लिए, वुमेंस के लिए सुषमा स्वराज अवार्ड की अनाउंसमेंट की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड देखिए क्वेश्चन है which edition of Academy Awards are all set to take place on March 27। तो देखिए 27 मार्च को ये जो अकेडमी अवार्ड है, अच्छा अकेडमी अवार्ड को एक और नाम से जाना जाता है जो कि बहुत ही फेमस नाम है, ऑस्कर। ऑस्कर ही कहा जाता है अकेडमी अवार्ड्स को, जो कि 27 मार्च को शुरू हो जाएँगे। और इस बार इसका कौन सा एडिशन होगा, तो आपका आंसर रहेगा नाइन्टी फोर्थ इसका एडिशन रहेगा। और कहाँ पे होंगे, तो लॉस एंजलिस में डॉल्बी थिएटर है, वहाँ पे ये जो अवार्ड्स हैं जिनको ऑस्कर भी कहा जाता है, हाँ, इसको कराया जाएगा। देखिए ये जो अवार्ड्स हैं ना फिल्म इंडस्ट्री में दिए जाता है, फिल्म इंडस्ट्री में जो आर्टिस्टिक जो टेक्निकल मेरिट है यानी तकनीकी योग्यता है उसके लिए जो है अकेडमी अवार्ड्स दिए जाते हैं। ये one of the highest honour है एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री का। ओके, तो याद रखेंगे इसका एडिशन, और जब इसके अनाउंसमेंट भी हो जाएगी तब हम उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे।
अगला क्वेश्चन है, who among the following photographer has won the thirteenth edition of Green Storm Global Photography Award 2022? तो इसका जो तेरहवां संस्करण है ये किसने जीता है? सही आंसर हो जाएगा मोहम्मद रेजा मासूमी के द्वारा ये अवार्ड जीता गया है। अच्छा, ये कौन से देश से हैं? तो याद रखिएगा ये ईरान देश से बिलोंग करती हैं। ये जो अवार्ड है ना, अवार्ड सेरेमनी हुई, इसको ऑर्गेनाइज़ किया गया है यूएनईपी के साथ में मिलकर, यानी UNEP United Nation Environment Programme के सहयोग से इस पूरे इवेंट को ऑर्गेनाइज़ किया गया। जो Green Storm Global Photography Award है ना, ये ग्रीन स्टॉर्म फाउंडेशन के द्वारा ऑर्गेनाइज़ किया जाता है और 2022 में इसकी थीम रखी गई रीस्टोर ग्रीन लीनिएज, इसकी जो है थीम रखी गई। कुछ और अवार्ड्स की बात करते हैं कुछ रिवीजन के तौर पर। तो देखिए फ्रांसिस कैरे, अभी इनको प्रिट्जर प्राइज़ मिला है और ये पहले अफ्रीकन बने जिनको प्रिट्जर प्राइज़ से सम्मानित किया गया है। सेकंड क्वेश्चन है, देखिए सेकंड है हमारा नारायण प्रधान, जिनको G D Birla award for scientific research के लिए नामित किया गया। बांग्लादेशी रिजवाना हसन, इनको US International Women of Courage Award दिया गया। असम की सरकार के द्वारा असम वैभव अवार्ड ये किसे दिया गया है? रतन टाटा जी को दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, देखिए बुक का नाम है the book of Bihari literature, जिसको हार्पर कॉलिंस ने पब्लिश किया है। तो फ्रेंड हमें बताना है कि जो बुक है ना, इस बुक को, तो फ्रेंड अगर बात करते हैं इस बुक को, तो इस बुक को लिखा किसके द्वारा गया है? तो अभय के ने इस बुक को लिखा है। तो आपका आंसर रहेगा option number D is the right answer. देखिए कुछ बुक से रिलेटेड हम current affairs की बात करें तो साहित्य अकादमी ने अभी पब्लिश करी थी एक बुक जिसका नाम मॉनसून है, जिसको अभय के के द्वारा ही लिखा गया था और सिक्सटी एथ एनिवर्सरी के ओकेज़न पर ही इस बुक को पब्लिश किया गया। इसके अलावा देखिए सुबीरा, सुबीरा प्रसाद, ये इन्होंने एक बुक लिखी द एंजल्स ऑफ कैलाश, ये इनकी सेकंड बुक है किस चीज़ की? ट्रायोलॉजी की, जो कि ह्यूमंस और डीमंस की जो बैटल है ना उसको दर्शाती है। तो उसको, उसको दर्शाने वाली है उनकी सेकंड बुक है जिसका टाइटल है द एंजल्स ऑफ कैलाश। हाल में ही देखिए vice president M Venkaiah Naidu ji ने Raj Kapoor the master at work इस बुक को रिलीज़ किया है और ये बुक लिखी गई है फिल्म मेकर राहुल रवेल के द्वारा इस बुक को लिखा गया। अगला क्वेश्चन है देखिए हमारा, in tennis who announced her sudden retirement at the age of 25 in March 2022। देखिए हाल ही में किसने अचानक ही संन्यास की घोषणा कर दी, वो भी सिर्फ और सिर्फ 25 ईयर की एज में ही। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होगा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। उनका नाम है एशले बार्टी। एशले बार्टी देखिए world number one tennis player हैं और अभी रिसेंटली इन्होंने जो है वो अपनी रिटायरमेंट की अनाउंसमेंट करी है। अभी देखिए कुछ वीक पहले ही आपको याद होगा कि जो ऑस्ट्रेलियन ओपन हुआ था, ऑस्ट्रेलियन ओपन जीतने वाली ये 44 इयर्स में पहली ऑस्ट्रेलियन बनी। उसके कुछ ही हफ्तों के बाद उन्होंने घोषणा की ये जो अनाउंसमेंट है उसको छोड़ने की, मतलब एक तरीके से रिटायरमेंट की। करंटली देखिए ये वुमेंस की सिंगल रैंकिंग में कौन से नंबर पे हैं? नंबर वन पोजीशन पर हैं, ठीक है। इनका नाम ज़रूर ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है काफ़ी ज़्यादा। अगला क्वेश्चन है लक्ष्य सेन, अभी आपने नाम सुना ही होगा इनका, तो हमें बताना है कि what is the rank of Lakshya Sen in the men's single badminton world ranking जो कि अभी हाल ही में रिलीज़ हुई है। ये जो वर्ल्ड रैंकिंग है ना, इसमें लक्ष्य सेन का रैंक रहा है नाइन्थ नंबर का, ठीक है। तो याद रखेंगे लक्ष्य सेन इस टाइम पे पूरे वर्ल्ड में कौन से नंबर पे पहुंच गए हैं? नाइन्थ नंबर पे पहुंच गए हैं। रिसेंटली देखिए अभी एक चैम्पियनशिप हुई थी जिसमें जो किदाम्बी श्रीकांत है ना, इन इन्होंने इसमें जो है वो सिल्वर मेडल जीता। देखो अभी जो है अगर हम बात करें लक्ष्य सेन की, तो ये मेंस सिंगल बैडमिंटन में इंडिया की तरफ से हाईएस्ट रैंक है, यानी सबसे ऊपर है ये। किदाम्बी श्रीकांत बारहवें नंबर पे हैं। वहीं टोक्यो ओलंपिक जो बी साई प्रणीत हैं वो है उस इस रैंकिंग में उन्नीसवें नंबर पे, और लक्ष्य सेन कहाँ पर पहुँच गए हैं? नाइन्थ नंबर पे पहुँच गए हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है where was the B N P Paribas open tennis tournament organised. इस टूर्नामेंट का आयोजन कहाँ किया गया था? सही आंसर हो जाएगा कैलिफोर्निया, यूएसए में इसका आयोजन किया गया था। इसमें देखो वुमेन सिंगल का टाइटल किसने जीता है? ईगा स्विटेक जो कि पोलैंड की प्लेयर हैं। वहीं मेन सिंगल का टाइटल जो जीता है इसमें वो जीता है टेलर फ्रिट्स ने, जो कि हैं यूनाइटेड स्टेट्स के प्लेयर। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है मेन सिंगल का भी और वुमेन सिंगल का भी, ज़्यादातर वैसे यही पूछे जाते हैं एग्जाम में। फ्रेंड आज के हमारे सभी क्वेश्चन हो गए हैं, चलिए अब एक क्विक रिवीजन कर लेते हैं। This second India Australia virtual summit was held between Prime Minister Narendra Modi and second नाम हो जाएगा स्कॉट मॉरिसन। अगला क्वेश्चन है लेमितिये, तो मैंने आपको बताया अभी देखिए कि लेमितिये जो है वो इंडिया और सेशल्स के बीच में ये एक्सरसाइज हुई। इसके बाद प्रसार भारती ने स्पेशल ब्रॉडकास्टिंग सर्विस के लिए किस कंट्री के साथ में एक एमओयू साइन किया है? सही आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। अगला क्वेश्चन है कौन सी कंपनी ने आ, कौन सी कंपनी को वेब वन वेब के द्वारा चूज़ किया गया to launch the remainder of its satellite? Answer हो जाएगा स्पेस एक्स। इसके बाद उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर भाई कौन अब दोबारा से बने हैं? पुष्कर सिंह धामी। उसके बाद देखिए गोवा के चीफ मिनिस्टर पद के लिए उनके सेकंड टर्म के लिए किसको इलेक्ट किया गया है? तो प्रमोद सावंत ही बने हैं गोवा के फिर से अगेंस्ट चीफ मिनिस्टर। इसके बाद देखिए कौन से बैंक ने स्मार्ट हब व्यापार प्रोग्राम और ऑटो फर्स्ट एप्लीकेशन को लॉन्च किया है? सही आंसर हो जाएगा H D F C bank ने लॉन्च किया।
Who became the first African to win Pritzker Prize 2022? तो इनका नाम क्या है? फ्रांसिस केरे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently who appointed in United Nation Advisory Board on Multilateralism? सही आंसर हो जाएगा जयती घोष जी को अपॉइंट किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए तलाई मन्नार जो कि श्रीलंका में है और कहाँ तक धनुषकोडी जो कि भारत में है, इस तक जो पाक स्ट्रेट है उसमें तैरने वाली दुनिया की सबसे यंगेस्ट यानी सबसे कम उम्र की और सबसे फास्टेस्ट फीमेल स्विमर कौन बनी है? तो इनका नाम है जिया राय। इसके बाद देखिए, who has become the first para athlete जिनको पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है, जो कि कंट्री का तीसरा हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है या अवार्ड है। आंसर हो जाएगा देवेंद्र झाझरिया। अगला क्वेश्चन है, who was felicitated with the sports icon award at the Maldives sport award? तो हाल ही में इसे किसे सम्मानित किया गया है? The right answer is Suresh Raina. तो फ्रेंड ये थे हमारे आज के सभी रिवीजन क्वेश्चंस। कल आप लोगों से पहला क्वेश्चन ये पूछा गया था कि छत्तीसगढ़ में गवर्नर कौन है, तो अनुसुईया उइके हैं। यहाँ पे चीफ मिनिस्टर भूपेश बघेल हैं और कैपिटल यहाँ की नया रायपुर है। ठीक है, बिल्कुल आपने सही बताया। और इंडिया जो है वो रामसर कन्वेंशन का पार्ट कब बना था? फर्स्ट फरवरी 1982 को। इस टाइम भारत में टोटल 49 रामसर साइट हैं। पहली जो रामसर साइट है वो है चिल्का लेक जो कि है उड़ीसा में, और केवलादेव नेशनल पार्क जो कि है राजस्थान में। तो ये आप लोग इसके बारे में देखिए जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो ज़रूर ध्यान रखिएगा, क्योंकि डेफिनेटली आप जितनी इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे ना उतना आपको ही ज़्यादा बेनिफिट होगा। तो आज के कमेंट देखते हैं हमारे किस किस के हैं। प्रियंका प्रियदर्शिनी बहिरा एंड राकेश कुमार साहू, आप सभी ने बहुत अच्छे से कमेंट लिखा है और बाकी सभी स्टूडेंट ने भी सही आंसर करे। आज का पहला क्वेश्चन, जो रामसर साइट है ना कांजली लेक, ये कहाँ पे लोकेटेड है? सेकंड क्वेश्चन है, कौन से स्टेट की गवर्नमेंट, कौन से स्टेट की जो कैबिनेट है ना उन्होंने एक्साइज पॉलिसी यानी आबकारी नीति को मंजूरी दी है। फ्रेंड यहाँ पर हमारी ये video ख़त्म होती है। मैं आशा करती हूँ कि आज के video के सभी क्वेश्चन आपको समझ आए होंगे। आप बस ऐसे ही मेहनत करते रहें, बिल्कुल भी हिम्मत ना हारें, अपने ऊपर विश्वास रखें। Thank you so much for watching this video.